अब हम स्टार्ट करें एक इंपॉर्टेंट टॉपिक से, that is genetic disorder. ठीक है, मेंडेलियन डिसऑर्डर्स हम स्टडी कर रहे थे, इसमें हमने ऑलरेडी डिस्कस कर लिया था सिकल सेल अनीमिया, थैलेसीमिया, दोनों में हम कंपैरिजन कर चुके हैं और उसके बाद हमने फिनाइल कीटोन यूरिया को स्टडी किया। अब हम आते हैं अगला disorder haemophilia and colour blindness. लेकिन इनमें कुछ क्वेश्चंस कॉमन है बेटा। अब वो कॉमन क्वेश्चन क्या है वो मैं बता दूं आपको। सबसे पहला पॉइंट आता है, इस चीज को समझना बहुत जरूरी है, हर साल इस पे क्वेश्चन आता है। हीमोफीलिया और कलर ब्लाइंडनेस दोनों ही सेक्स लिंक्ड रिसेसिव डिजीज है। कैसे हैं? सेक्स लिंक्ड रिसेसिव डिजीज, दोनों ही सेक्स लिंक्ड है और सेक्स क्रोमोसोम में भी एक्स क्रोमोसोम लिंक्ड है। एक्स क्रोमोसोम पे इनके जीन लोकेटेड होते हैं तो एक्स लिंक्ड होते हैं। अब जैसा कि हमने उन डिसऑर्डर्स में पढ़ा था कि आप कैसे कहोगे कि वो ऑटोसोमल रिसेसिव है, तो वहां पर हमने कहा था कि जो प्रोजेनी अफेक्टेड तब होती है जब दोनों पेरेंट्स क्या हो, कैरियर हो, ऐसा ही हमने बोला था। लेकिन वो तो ऑटोसोमल रिसेसिव थे। अब सेक्स लिंक्ड रिसेसिव डिजीज कब बोलेंगे? चाहे आपको पर्टिकुलर डिसऑर्डर का नाम लेकर के ये बात बोले या पेडिग्री एनालिसिस में बोले, अगर आपसे रीजन पूछा जाता है कि why it is called sex linked recessive disorder, तो उस केस में आपको आंसर क्या देना है? Because it is transmitted from, it is transmitted from unaffected carrier female, unaffected carrier female to some of the male progeny, to some of the male progeny. Unaffected carrier female से कुछ मेल प्रोजेनी में ये क्या होता है बेटा, ट्रांसमिट होता है। ठीक है, ये चीज ध्यान रखना। ये आगे हम प्रूव भी करके दिखाएंगे कि फीमेल हमारी नॉर्मल है, अनअफेक्टेड है, लेकिन वो कैरियर है। अब क्योंकि एक्स क्रोमोसोम पे लोकेटेड है तो हमें एक्स एक्स और एक्स वाई कंडीशन दिखानी पड़ेगी, फीमेल में एक्स एक्स और मेल में एक्स वाई। तो ये क्या कह रहे हैं, अगर फीमेल कैरियर भी होगी, अनअफेक्टेड है लेकिन कैरियर है, that means उसका एक एक्स क्रोमोसोम उस पर्टिकुलर डिजीज से अफेक्टेड है, तो उस केस में फिनोटाइप तो नॉर्मल आता है लेकिन वो अपनी मेल प्रोजेनी में उस डिजीज को ट्रांसफर कर सकती है, सब मेल प्रोजेनी में, सभी में नहीं, फिफ्टी परसेंट में, वो हम आगे प्रूव करके दिखाएंगे। ठीक है, तो ये क्वेश्चन कॉमन है, चाहे कलर ब्लाइंडनेस के केस में आए या हीमोफीलिया के केस में। ठीक है, दूसरा क्यों ऐसा क्यों हुआ, फीमेल से कैरियर फीमेल से मेल प्रोजेनी में क्यों ट्रांसफर हुआ, तो आपको मैंने पहले भी बताया था कि जितने भी सेक्स लिंक्ड डिसऑर्डर होते हैं they show Criss cross inheritance pattern. वो कैसा पैटर्न शो करते हैं? Criss cross inheritance pattern show करते हैं। क्रिस क्रॉस इनहेरिटेंस क्या होता है? एक टाइप का सेक्स लिंक्ड इनहेरिटेंस है जिसमें कोई भी parent, parent passes the trait, the trait to the grandchild of the same sex. Grandchild तो सेम सेक्स का होगा, grandchild of the same sex through offspring of the opposite sex, offspring of the opposite sex. अब ये क्या कहना चाह रहा है ये मैं आपको बता दूं। जैसे कि मैंने क्या कहा, अगर फीमेल में अफेक्टेड जीन है तो फीमेल से किस में जाएगा? सन में जाएगा, और सन से फिर किस में जाएगा? डॉटर में जाएगा। तो इसका मतलब ग्रैंड चाइल्ड तो सेम सेक्स का होगा, फीमेल है तो कैसा होगा? फीमेल ही होगा, लेकिन किसके through? Via the offspring of the opposite sex. इसी तरीके से अगर अफेक्टेड एलील मेल में है तो मेल से किस में जाएगा? डॉटर में, और डॉटर से किस में जाएगा? सन में। मतलब ग्रैंड चाइल्ड तो सेम सेक्स का होगा, मेल से मेल ग्रैंड चाइल्ड में ही जाएगा, लेकिन किसके थ्रू? अपोजिट सेक्स के ऑफस्प्रिंग के थ्रू। ये जो प्रोसेस होता है इसको हम कहते हैं क्रिस क्रॉस इनहेरिटेंस पैटर्न। ठीक है, तो अगर फादर सन में ट्रेट को ट्रांसफर कर रहा है थ्रू द डॉटर, तो ये जो पैटर्न है ये तो कहलाएगा डायागाइनिक इनहेरिटेंस। डायागाइनिक क्यों बोल रहे हैं? गाइना वर्ड किसके लिए होता है? फीमेल के लिए। तो यहाँ पर सेम सेक्स के मेल के अंदर कैसे ट्रांसफर कर रहे हैं? Through the daughter, that means female sex के थ्रू। और अगर मदर किसी ट्रेट को सन के थ्रू ग्रैंड डॉटर में ट्रांसफर कर रही है तो ये इनहेरिटेंस पैटर्न कहलाता है डायाएंड्रिक इनहेरिटेंस। क्या कहलाता है बेटा? डायाएंड्रिक इनहेरिटेंस कहलाता है। ठीक है, अब देखो, अब क्वेश्चन आता है, अब हम पर्टिकुलर डिजीज के ऊपर आ जाते हैं, तो ये चीज ध्यान देना। एक और क्वेश्चन कॉमन होता है क्योंकि ये दोनों ही disorder X linked recessive trait है। ठीक है, अब आपको पता है मेल में एक्स वाई क्रोमोसोम होता है और फीमेल में एक्स एक्स कंडीशन होती है। मेल में क्या होती है? एक्स वाई कंडीशन होती है और फीमेल में क्या होती है? एक्स एक्स कंडीशन होती है। ठीक है, अब वाई क्रोमोसोम पे जीन तो है ही नहीं, वाई पे जीन तो है ही नहीं, तो मेल तो कब अफेक्टेड हो जाएगा?
जब इसका एक्स क्रोमोसोम अफेक्टेड होगा। एक्स क्रोमोसोम कैसा होगा? अफेक्टेड। चाहे कोई भी डिजीज हो, हीमोफीलिया हो या कलर ब्लाइंड, कोई भी सेक्स लिंक्ड ट्रेट हो जो एक्स लिंक्ड होगा। और मेल नॉर्मल कब होगा? मेल अफेक्टेड तो कब है? जब उसका एक्स क्रोमोसोम अफेक्टेड है। और मेल नॉर्मल कब है? जब उसका एक्स क्रोमोसोम नॉर्मल है। इसका मतलब अफेक्टेड या नॉर्मल आने की प्रोबेबिलिटी कितनी है? फिफ्टी फिफ्टी परसेंट है। कितनी है बेटा? फिफ्टी फिफ्टी परसेंट है। लेकिन अगर हम बात करें फीमेल की, तो फीमेल में तीन टाइप के जीनोटाइप पॉसिबल हो सकते हैं। कौन कौन से? या तो दोनों एक्स क्रोमोसोम अफेक्टेड हो, मैं स्टार से रिप्रेजेंट कर रही हूँ, आगे मैं पर्टिकुलर डिजीज का नाम लूंगी तो मैं यहाँ पे पर्टिकुलर एलील लिखूंगी, लेकिन अभी मैं डिजीज एलील को स्टार से रिप्रेजेंट कर रही हूँ। तो अगर दोनों एक्स क्रोमोसोम अफेक्टेड है तो, तो आपको पता है रिसेसिव ट्रेट है, होमोजाइगस कंडीशन में अपने आप को एक्सप्रेस करेगा, तो ये फीमेल कैसी होगी? अफेक्टेड होगी। अगर हेट्रोजाइगस है, कैसा है? हेट्रोजाइगस है, तो क्योंकि ये रिसेसिव ट्रेट है तो हेट्रोजाइगस कंडीशन में ये फीमेल नॉर्मल होगी, लेकिन कैसी होगी? कैरियर। नॉर्मल बट कैरियर क्यों कह रहे हैं? क्योंकि इसमें अफेक्टेड एलील तो है लेकिन वो अपना एक्सप्रेशन नहीं दे पा रहा। लेकिन जब ये अपने गैमीट बनाएगा तो 50% में नॉर्मल एक्स जाएगा और 50% में अफेक्टेड एक्स जाएगा। तो ये अपनी 50% प्रोजेनी में अफेक्टेड एलील को ट्रांसफर कर सकती है। खुद अफेक्टेड नहीं है लेकिन 50% प्रोजेनी में अफेक्टेड एलील को ट्रांसफर करेगी। हम ये नहीं कह रहे कि 50% प्रोजेनी डिजीज्ड होंगी, डिजीज होंगी या नहीं होंगी वो तो डिपेंड करेगा कि प्रोजेनी होमोजाइगस है या हेट्रोजाइगस है। ठीक है, तीसरी कंडीशन है कि दोनों एक्स क्रोमोसोम कैसे हो? नॉर्मल। अब दोनों ही नॉर्मल है तो इंडिविजुअल कैसा होगा? नॉर्मल। तो यहां पे डिजीज आने की प्रोबेबिलिटी कितनी आई? वन थर्ड, 33.33%। इसका मतलब मेल में होने के चांसेस क्या है? ज्यादा। चाहे आप हीमोफीलिया की बात करो या कलर ब्लाइंडनेस की बात करो, ये क्वेश्चन बहुत बार बोर्ड एग्जाम्स में आया है, बार बार एग्जाम में पूछा जाता है, कभी तो हीमोफीलिया लेकर के, कभी कलर ब्लाइंडनेस लेकर के, कि why there are more chances of haemophilia and colour blindness in male as compare to female. Female के कंपैरिजन में इन डिसऑर्डर के मेल में होने के चांसेस क्या है? ज्यादा। ऐसा क्यों? तो इसमें आपको सबसे पहला पॉइंट क्या लिखना है, क्योंकि ये जो डिसऑर्डर है वो एक्स लिंक्ड रिसेसिव डिसऑर्डर है और मेल में सिर्फ एक ही एक्स क्रोमोसोम अफेक्टेड है और फीमेल में दोनों एक्स क्रोमोसोम अफेक्टेड है। ठीक है, मेल तो अफेक्टेड तब होगा जब उसका एक्स क्रोमोसोम अफेक्टेड होगा, और फीमेल अफेक्टेड कब होंगे बेटा, ध्यान से सुनना, जब उसके दोनों एक्स क्रोमोसोम अफेक्टेड होंगे। अब प्रोजेनी में दोनों एक्स क्रोमोसोम अफेक्टेड कब होंगे? जब इसको एक एक्स अफेक्टेड एक्स तो फादर से मिला है और एक अफेक्टेड एक्स किससे मिला है? मदर से। किससे मिला है? मदर से। तो आपको तो पता है फादर में तो एक एक्स क्रोमोसोम आ गया तो दूसरा क्या है? वाई क्रोमोसोम। और एक्स क्रोमोसोम अफेक्टेड आते ही मेल कैसा हो गया? अफेक्टेड हो गया। हीमोफीलिया बोल, बोल रहे हो तब तो आप बोलोगे हीमोफिलिक, और कलर ब्लाइंडनेस की आप बोल रहे हो तब आप बोलोगे कलर ब्लाइंड हो गया। जबकि फीमेल क्या हो सकती है भाई, कम से कम कैरियर तो हो ही सकती है, या हो सकता है कि वो भी डिजीज्ड हो, कैसी हो, दोनों पॉसिबिलिटी है, क्योंकि प्रोजेनी में कंडीशन कैसी है, एक्स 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 दोनों एक्स अफेक्टेड है, तो एक एक्स अफेक्टेड तो मदर से आया है, तो फीमेल अफेक्टेड तभी होंगी जब उनका फादर अफेक्टेड हो और मदर कम से कम कैरियर हो। अफेक्टेड भी हो सकती है लेकिन एटलीस्ट क्या हो, कैरियर हो। अगर और ऐसे कॉम्बिनेशन होने के चांसेस क्या होते हैं, बहुत रेयर होते हैं भाई कि फादर भी हीमोफिलिक है और मदर भी हीमोफीलिया के लिए कैरियर है। ऐसी जो कॉम्बिनेशंस है मिलना क्या है, बहुत रेयर है, इसलिए फीमेल में इसके होने के चांसेस क्या होते हैं, कम। बेटा आप कहोगे कि मैडम इसमें भी तो एक एक्स क्रोमोसोम अफेक्टेड था तो ये नॉर्मल था। बेटा इसमें एक एक्स क्रोमोसोम अफेक्टेड है लेकिन साथ में नॉर्मल एक्स क्रोमोसोम भी है, तो नॉर्मल एक्स क्रोमोसोम क्या करेगा, उसके फंक्शन को कंपनसेट कर देगा। यहां अफेक्टेड क्यों आया, क्योंकि यहां पे तो दूसरा क्रोमोसोम क्या है, वाई पे, वाई क्रोमोसोम है, और वाई क्रोमोसोम पे तो वो जीन है ही नहीं जो एक्स पे है। तो यहां डिफेक्ट आने की वजह से जो जीन अफेक्टेड हुआ उसको कंपनसेट करने वाला तो कोई दूसरा जीन नहीं है, या तो नॉर्मल एक्स क्रोमोसोम ने कंपनसेट कर लिया था तो फीमेल कैसी होगी थी, नॉर्मल। लेकिन यहाँ क्योंकि कंपनसेट करने वाला कोई भी नहीं है तो इसलिए एक्स अफेक्टेड है तो मेल अफेक्टेड है, एक्स नॉर्मल है तो मेल नॉर्मल है। ठीक है, अब हम आते हैं पर्टिकुलर डिसऑर्डर के ऊपर। सबसे पहले हम ले लेते हैं हीमोफीलिया। तो वही क्वेश्चन जो मैं पहले करा चुकी हूं वो मैं दोबारा नहीं बताऊंगी, क्वेश्चन क्वेश्चन बताऊंगी, आंसर मैं बता चुकी हूं। एक चीज ध्यान रखना, हीमोफीलिया को ब्लीडर्स डिजीज भी कहा जाता है। क्या कहा जाता है? ब्लीडर्स डिजीज। क्यों कहते हैं ये मैं आगे बताऊंगी।
पहला क्वेश्चन कि हीमोफीलिया को भी सेक्स लिंक्ड रिसेसिव डिसऑर्डर कहा जाता है। अब ये हम कर चुके हैं, क्यों कहा जाता है इसको सेक्स लिंक्ड रिसेसिव डिसऑर्डर? क्योंकि अगर फीमेल अनअफेक्टेड कैरियर है तो भी ये सब मेल प्रोजेनी में ट्रांसफर हो जाता है। ठीक है, दूसरा क्वेश्चन क्या आता है हीमोफीलिया में, there are more chances of it in male, more in male than female. Male के, मेल में इसके होने के चांसेस क्या होते हैं ज्यादा, और फीमेल में होने के चांसेस क्या होते हैं कम होते हैं। उसका कारण मैं आपको बता चुकी हूं। अब आते हैं कि इसके लिए जीन कौन से है, एलील कौन से है और वो कहाँ लोकेटेड है, वो मैं आपको बता दूं। तो हीमोफीलिया के लिए जो जीन रिस्पॉन्सिबल है वो एक्स क्रोमोसोम पे लोकेटेड है, और इसका एलील कौन सा है हीमोफीलिया के लिए, एक्स एच। ध्यान रखना है, हीमोफीलिया की कोई भी पेडिग्री चार्ट या कोई भी क्रॉस आ जाती है तो आपको उसके लिए सिंबल यूज करना पड़ेगा एक्स एच। आप A B C D E F G ऐसा कोई एलील यूज नहीं कर सकते हो, क्योंकि ये सेक्स लिंक्ड डिसऑर्डर है और मेल में एक्स वाई क्रोमोसोम होता है और फीमेल में एक्स एक्स होता है। बात सिर्फ क्या है कि एक्स क्रोमोसोम नॉर्मल है तब तो हम उसको सिंपल एक्स लिखेंगे, और अगर वो हीमोफिलिक जीन कैरी करता है तो हम उसको लिखेंगे एक्स एच। अब एक नॉर्मल एलील है एक्स और एक हीमोफिलिक एलील है एक्स एच। अब इनको मिलाकर के क्या पॉसिबल जीनोटाइप हो सकते हैं? अगर हम बात करें मेल की, तो मेल में आपको पता है एक्स वाई कंडीशन होती है, लेकिन एक्स वाई में हमें दोनों टाइप के पॉसिबल कॉम्बिनेशन बनाने हैं, तो यहाँ पर दो ही पॉसिबल कॉम्बिनेशन हो सकते हैं, या तो एक्स नॉर्मल हो या फिर एक्स पे हीमोफीलिया का जीन हो। अगर एक्स नॉर्मल है तो ये होगा नॉर्मल मेल, और अगर एक्स हीमोफिलिक है तो इसको हम बोलेंगे हीमोफिलिक मेल, क्योंकि इसके फंक्शन को कंपनसेट करने वाला कोई दूसरा एक्स क्रोमोसोम नहीं है। ठीक है, इसके विपरीत फीमेल में एक्स एक्स कंडीशन होती है, तो हीमोफीलिया का जीन होगा या नहीं होगा उसके बेसिस पर तीन पॉसिबल कॉम्बिनेशंस है बेटा, X X, X H X and X H X H. X X तो कैसे है, नॉर्मल है, क्योंकि इसमें तो हीमोफीलिया का एलील है ही नहीं, तो ये तो नॉर्मल फीमेल होंगी।
एक्स एच एक्स, अब ये कैसी होंगी? अगर ये डिसऑर्डर डोमिनेंट होता तब तो ये भी हीमोफिलिक होता, क्योंकि डोमिनेंट ट्रेट तो अपने आप को होमोजाइगस और हेटेरोजाइगस दोनों में दिखाता है, लेकिन हीमोफीलिया का जीन रिसेसिव है। कैसा है? रिसेसिव है। तो हेटेरोजाइगस कंडीशन में ये अपना एक्सप्रेशन नहीं देता है। इसका मतलब ये इंडिविजुअल का फिनोटाइप तो कैसा आएगा? नॉर्मल। लेकिन क्योंकि इसमें हीमोफीलिया का एलील तो है, जब ये गैमीट बनाएगा तो एक गैमीट बनाएगा एक्स एच और एक बनाएगा एक्स, तो ये क्या करता है, अपनी 50% प्रोजेनी में हीमोफीलिया के एलील को ट्रांसफर करता है। इसलिए इसको हम बोलेंगे नॉर्मल बट कैरियर। बेटा डोमिनेंट ट्रेट के केस में हम कैरियर वर्ड यूज नहीं करते हैं, क्योंकि डोमिनेंट ट्रेट तो हेटेरोजाइगस कंडीशन में भी डोमिनेंट का ही एक्सप्रेशन आता है। ठीक है, ये चीज ध्यान रखना। रिसेसिव ट्रेट के केस में हमें कैरियर वर्ड देखने को मिलता है, हेटेरोजाइगस कंडीशन को हम कैरियर बोलते हैं उसके केस में। और ये जो फीमेल होती है जिसके दोनों एक्स क्रोमोसोम अफेक्टेड है, ये है बेटा हीमोफिलिक फीमेल। ये क्या है? Haemophilic female. अब एक क्वेश्चन पूछा जाता है, सेकंड इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, कोज क्या है? बेटा क्वेश्चन क्या क्या पूछेंगे, इसको सेक्स लिंक्ड रिसेसिव डिसऑर्डर क्यों कहते हैं? और सबसे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, मेल में होने के चांसेस इसमें ज्यादा है, फीमेल में क्या है? कम। तीसरा क्वेश्चन, एलील क्या है और उसके पॉसिबल जीनोटाइप क्या है। चाहे तो आप नोट कर सकते हो साथ के साथ नोटबुक में कि एलील क्या है हीमोफीलिया का और इसके पॉसिबल जीनोटाइप क्या है। चौथा क्वेश्चन आता है, इसका कोज क्या है, कारण क्या है, हीमोफीलिया होता क्यों है। ठीक है, तो एक्चुअल में क्या होता है, इसके केस में एक सिंगल प्रोटीन इफेक्ट होता है। क्या होता है? एक सिंगल प्रोटीन इफेक्ट होता है। लेकिन एक्चुअल में ये जो सिंगल प्रोटीन इफेक्ट हो रहा है, ये आगे जाकर के एक पूरे कास्केड ऑफ प्रोटीन को इफेक्ट करता है। कौन से कास्केड ऑफ प्रोटीन को अफेक्ट करता है? Which are involve in clotting of blood. आपने प्लस वन में ब्लड क्लॉटिंग पढ़ा होगा, तो एक फैक्टर एक्टिवेट होता है तो वो दूसरे के लिए एक्टिवेटर का काम करता है, उसकी इनएक्टिव फॉर्म को एक्टिवेट करता है, फिर वो किसी तीसरे को एक्टिवेट करता है। ऐसे सीक्वेंस पढ़ी है ना, तो ये अफेक्ट तो करता है एक ही प्रोटीन को, लेकिन ये प्रोटीन एक्टिवेट नहीं हुआ तो उसके आगे वाले प्रोटीन भी एक्टिवेट नहीं होते हैं। तो एक पूरे के पूरे कास्केड ऑफ प्रोटीन को अफेक्ट करता है। कौन से प्रोटीन को? जो ब्लड की क्लॉटिंग में इन्वॉल्व होते हैं। इसलिए इन इंडिविजुअल्स के केस में ब्लड क्लॉटिंग इफेक्ट हो जाती है। अब ब्लड क्लॉटिंग फैक्टर तो बहुत सारे होते हैं। अब हीमोफीलिया के केस में कौन सा ब्लड क्लॉटिंग फैक्टर इफेक्ट होता है? तो 80% केस में Blood clotting factor eighth affect होता है। 80% केसेज में ब्लड क्लॉटिंग फैक्टर एट्थ अफेक्ट होता है, ठीक है। और एट्थ ब्लड क्लॉटिंग फैक्टर को हमने क्या नाम दिया था, प्लस वन में आपने पढ़ा होगा, एंटी हीमोफीलिया ग्लोबुलिन। क्यों? क्योंकि ये एंटी हीमोफिलिक प्रोटीन था और जब ये प्रोटीन अफेक्ट हो जाता है तो इसके डिफेक्ट की वजह से हीमोफीलिया डिसऑर्डर हो जाता है, इसलिए इस फैक्टर को हमने नाम दिया एंटी हीमोफीलिया ग्लोबुलिन। हालाँकि 20% केसेस में ब्लड क्लॉटिंग फैक्टर नाइन्थ भी अफेक्ट हो जाता है, लेकिन 80% में ब्लड क्लॉटिंग फैक्टर 8 अफेक्ट होता है। ये तो था इसका कोज, कारण क्या है एनसीईआरटी में ध्यान से पढ़ना, ऐसे ही लिखा हुआ है, ये नहीं दिया हुआ लेकिन ये दिया हुआ है a single protein is affected which further which which further affect a cascade of protein involved in clotting of blood. ठीक है, तो ये ध्यान से देखना। अब आते हैं कि अगर ये जीन अफेक्ट हो जाता है तो उसके क्या इफेक्ट आएँगे और क्या, या हम यूँ कहते हैं क्या सिम्टम्स आएँगे हमारे पास, कैसे भी पूछ सकते हैं। तो सिंपल सी चीज है, ब्लड क्लॉटिंग फैक्टर अफेक्ट हो रहा है तो that means blood clotting properly नहीं हो। अब ब्लड क्लॉटिंग का नहीं हो रही है या अच्छे से नहीं हो रही है, उसका इफेक्ट क्या आएगा? इन इंडिविजुअल्स में अगर एक सिंपल कट भी लग जाए, जैसे आपने नोटिस किया होगा कई बार हमें घर पे काम करते हुए या कुछ करते हुए हमें कट लग जाता है, तो कुछ टाइम ब्लीडिंग होती है लेकिन उसके बाद कुछ टाइम के बाद ब्लड क्लॉट हो जाता है। क्या हो जाता है? क्लॉट, और ब्लीडिंग स्टॉप हो जाती है। लेकिन हीमोफीलिया के पेशेंट में अगर एक सिंपल कट भी लग जाता है तो भी नॉन स्टॉप ब्लीडिंग होती है। और अगर हम थोड़ी सी लापरवाही कर दें, क्या कर दें, थोड़ी सी लापरवाही कर दें और ब्लीडिंग को स्टॉप नहीं किया जाए आर्टिफिशियली इनको इंड्यूस करा के, तो फिर क्या होता है, ब्लड की डेफिशिएंसी की वजह से पर्सन की डेथ भी हो सकती है। ठीक है, तो इसलिए क्योंकि लाइफ में कभी ना कभी तो ऐसा कोई इंसिडेंस आता ही है कि इंडिविजुअल को कट लग जाए, ऐसा बहुत मतलब बहुत इनके सरवाइव करने के चांसेस बहुत कम हो जाते हैं। ऐसे इंडिविजुअल जो हीमोफिलिक है वो लेटर स्टेजेस में आपको बहुत कम मिलेंगे, that means छोटी ही एज में मोस्टली उनकी डेथ हो जाती है, क्योंकि कहीं ना कहीं कट लग जाता है और इनके केस में कट लगने के केस में नॉन स्टॉप ब्लीडिंग होती है। और ज़रूरी नहीं है कि आप ऐसी जगह पे हो जहाँ पे आपको मेडिकल फैसिलिटी मिल पाए, तो ऐसे इंडिविजुअल्स का वायबल रहना, सरवाइव करना मुश्किल होता है एट द लेटेस्ट, मतलब लंबे टाइम तक ये सरवाइव कर पाए इसकी पॉसिबिलिटी क्या होती है, बहुत कम होती है। ठीक है, अब एक क्वेश्चन आता है इसमें केस स्टडी कि हीमोफीलिया के केस में इसको बेटा हीमोफीलिया के डिसऑर्डर को हम रॉयल डिजीज भी कहते हैं। हीमोफीलिया को कहा, क्या कहा जाता है? रॉयल डिजीज, क्योंकि इसकी एक जो केस हिस्ट्री आती है वो एक रॉयल फैमिली से आती है। आपने सुना होगा क्वीन विक्टोरिया। क्वीन विक्टोरिया जो थी वो हीमोफीलिया के लिए कैरियर थी। उसको तो हीमोफीलिया था नहीं, लेकिन उसका एक एक्स क्रोमोसोम अफेक्टेड था। तो इससे क्या हुआ, इसके जो ज्यादातर डिसेंडेंट थे, खास करके मेल जो डिसेंडेंट थे, जो इसकी प्रोजेनी थी, वो क्या थे, अफेक्टेड थे हीमोफीलिया से, तो वो सरवाइव नहीं कर पाए। ठीक है, तो इसको हम रॉयल डिसऑर्डर भी कहते हैं। ठीक है, तो एक तो हमने पढ़ा कॉज, एक हमने पढ़ा सिम्टम्स। तो ये चीज बहुत इंपॉर्टेंट है, ध्यान से देखना। अब हम आते हैं, अब हम आते हैं इसकी क्रॉस के ऊपर। तो सबसे पहले क्रॉस मैं आपको करके दिखा रही हूँ, बाकी आप भी करके देख सकते हो। अगर कैरियर फीमेल जो हीमोफीलिया के लिए कैरियर है उसकी मैरिज कर दी जाए नॉर्मल मेल के साथ, तो हीमोफीलिक प्रोजेनी आने की क्या पॉसिबिलिटी है? तो कैरियर फीमेल कंफ्यूज होने की जरूरत ही नहीं है। एक एक्स क्रोमोसोम कैसा है, हीमोफीलिक है। मेल नॉर्मल है तो उसका एक्स क्रोमोसोम कैसा है, नॉर्मल है। गैमीट बना लो जैसे बनाने, ये दो गैमीट बनाएगी, एक जिसमें एक्स एच हीमोफीलिया का जीन है और एक नॉर्मल। सेम ये भी दो गैमीट बनाएगी, एक एक्स और एक जिसमें वाई क्रोमोसोम है। चेकर बोर्ड बना लो, प्रोजेनी निकाल लो, बिल्कुल सिंपल, जैसा बोला जाए वैसे ही क्रॉस करते जाओ। तो देखो पहली प्रोजेनी क्या आई, एक्स एच एक्स, दूसरी एक्स एक्स, तीसरी एक्स एच वाई और चौथी एक्स वाई। अब एक चीज देखो, ये फीमेल कैसी है, क्योंकि ये डिसऑर्डर रिसेसिव है तो ये नॉर्मल है लेकिन कैरियर है। ये फीमेल नॉर्मल, ये हीमोफिलिक मेल क्योंकि इसका एक्स क्रोमोसोम हीमोफीलिया जीन को कैरी करता है, और ये नॉर्मल मेल। तो आपसे पूछा है कि हीमोफिलिक प्रोजेनी आने की कितनी प्रोबेबिलिटी है, तो ये हीमोफिलिक आने की एक ही प्रोबेबिलिटी है, इसलिए प्रोबेबिलिटी क्या होगी, वन बाई फोर परसेंट। इसी तरीके से अगर मैं आपको बोलूं कि हीमोफिलिक मैन की मैरिज करानी है नॉर्मल वुमेन के साथ, ठीक है, हीमोफिलिक मैन नाम से ही पता है एक्स एच वाई, और नॉर्मल वुमेन एक्स एक्स, ठीक है, या हो सकता है एक्स एच एक्स हो अगर कंडीशन क्लियर नहीं दी है, क्योंकि वो भी नॉर्मल होती है लेकिन मोस्टली मेंशन करते हैं कैरियर को। तो आप गैमीट बना सकते हो, मेल ने क्या बनाए एक्स एच और वाई, इसी तरीके से फीमेल ने बना दिए बेटा एक्स एक्स। तो हमने क्या नोटिस किया, ये देखो देखो भाई, ये नॉर्मल फीमेल है लेकिन कैरियर है, ये भी नॉर्मल फीमेल है लेकिन कैरियर है, ये नॉर्मल मेल है। बेटा एक चीज देखो, हीमोफीलिया का जीन किसके पास था? मेल के पास था, लेकिन मेल से ये किसमें आ गया? डॉटर में आ गया। तो देखो criss cross inheritance pattern show कर रहा है। यहाँ पे हीमोफीलिया का जीन था फीमेल में, किसमें था? फीमेल में। तो हीमोफीलिक कौन आया? मेल आया। क्या आया? मेल। मेल दो है, उनमें से आधे मेल हीमोफीलिक है और आधे कैसे हैं? नॉर्मल है। तो some of the male progeny में वो क्या करती है बेटा? ट्रांसफर करती है। इसी तरीके से एक क्रॉस आ जाती है, कैरियर वुमेन की मेटिंग करा दी हीमोफीलिक मैन के साथ। आप कर सकते हो खुद से करके देखना, मैं आपको बता देती हूँ क्या जीनोटाइप होगा। कैरियर वुमेन का हो जाएगा एक्स एच एक्स और हीमोफीलिक मैन का हो जाएगा एक्स वाई। तो ये तो था आपका हीमोफीलिया के बारे में। अब मैं एक बार फटाफट बता देती हूँ कलर ब्लाइंडनेस। तो कलर ब्लाइंडनेस में ये तो हमने बता ही दिया कि ये सेक्स लिंक्ड रिसेसिव डिसऑर्डर है, मेल में होने के चांसेस क्या है? ज्यादा। बेटा एक चीज ध्यान रखना, ये भी पूछ सकते हैं, डाटा भी दिया हुआ है, कलर ब्लाइंडनेस के मेल में होने के चांसेस 8% होते हैं, जबकि फीमेल में सिर्फ 0.4% चांसेस है। ऐसे भी आ सकता है। तो ये भी यही चीज कह रहा है कि मेल में इसके होने के चांसेस क्या है? ज्यादा है, और फीमेल में क्या है? कम है। ठीक है, दूसरा अब आता है इसका कोज क्या है, कारण क्या है, क्यों होता है आपका कलर ब्लाइंडनेस। तो बेटा कलर ब्लाइंडनेस नाम से ही पता है, पर्टिकुलर कलर के लिए ब्लाइंडनेस हो जाती है। इसका मतलब जो अफेक्टेड इंडिविजुअल होगा उस कलर को डिस्क्रिमिनेट नहीं कर पाएगा। तो इसके लिए भी जो जीन होता है वो एक्स क्रोमोसोम पे लोकेटेड होते हैं। तो इसमें क्या होता है, इन जीन्स में म्यूटेशन हो जाती है और इस म्यूटेशन की वजह से it results in either red और ग्रीन कोन ऑफ आई। बेटा आपको पता है आई के अंदर दो टाइप की सेल्स होती हैं, rod cell and cone cell. Rod cell dim light में देखने में हेल्प करती हैं और कोन सेल ब्राइट लाइट में देखने में हेल्प करती हैं। तो कलर तो हमें कब दिखाई दिए, देता है, ठीक है, कब दिखाई देता है, कौन देखेगा कलर के लिए? कलर तो भाई डे टाइम में दिखाई देता है, तो उसको कौन ऑब्जर्व करता है? कोन सेल ऑब्जर्व करती है। तो आई की उन कोन सेल्स में डिफेक्ट आ जाता है जो रेड और ग्रीन कलर को डिस्क्रिमिनेट करती है। इसका मतलब जिस बंदे को रेड कलर ब्लाइंडनेस है या ग्रीन कलर ब्लाइंडनेस है या दोनों की है, वो रेड और ग्रीन कलर में डिस्क्रिमिनेट नहीं कर पाएगा। मतलब अगर मैं येलो रख दूँ तो वो आसानी से आइडेंटिफाई कर लेगा, ब्लैक रख दिया तो आइडेंटिफाई कर लिया, ब्लू रख दिया तो भी आइडेंटिफाई कर लिया, लेकिन उसके सामने अगर मैं रेड कलर के बैंड रख दूं तो वो रेड कलर उसको रेड दिखाई नहीं देता है, वो कलर को डिस्क्रिमिनेट नहीं कर पाते, वो ब्लैक दिखाई देते हैं। ऐसे ही अगर मैंने ग्रीन दिखाई कार्ड रखा है तो ग्रीन कार्ड को भी वो ऑब्जर्व नहीं कर पाते हैं, ग्रीन कलर भी उसको ब्लैक दिखाई देते हैं, वो रेड और ग्रीन कलर में डिस्क्रिमिनेट नहीं कर पाता है। बेटा जो फेमस साइंटिस्ट था डाल्टन, वो भी कलर ब्लाइंडनेस से अफेक्टेड था, इसलिए इसको, इस डिसऑर्डर को हम डाल्टोनिज्म भी कहते हैं। क्या कहते हैं? डाल्टोनिज्म। रेड कलर ब्लाइंडनेस के लिए वर्ड यूज किया जाता है प्रोटानोपिया। ग्रीन कलर ब्लाइंडनेस के लिए यूज किया जाता है ड्यूटर्नोपिया। कॉमनली तो यही मिलती है, लेकिन एक और कलर ब्लाइंडनेस पाई जाती है जो कि रेयर होती है, ब्लू कलर ब्लाइंडनेस, उसको हम कहते हैं tritanopia. Protanopia, deuteranopia and tritanopia. ध्यान रखना अलग अलग कलर के लिए। बेटा जब हम डॉक्टर के पास जाते हैं तो उनको कैसे पता चलता है कि कलर ब्लाइंडनेस है या नहीं? तो वो कुछ पर्टिकुलर कलर्ड कार्ड्स दिखाते हैं। उन पर्टिकुलर कार्ड्स को कहा जाता है इशिहारा कार्ड्स। तो इशिहारा कार्ड्स को यूज किया जाता है कलर ब्लाइंडनेस के डायग्नोसिस के लिए। बेटा हीमोफीलिया का जो जीन था वो तो लीथल डिजीज था, उसमें डेथ हो जाती थी, लेकिन कलर ब्लाइंडनेस का जो डिजीज है it is not lethal, death, death causing नहीं है, लेकिन क्योंकि ये भी एक्स लिंक्ड डिसऑर्डर है और वो भी रिसेसिव है, तो ये भी criss cross inheritance pattern show करता है। क्या शो करता है? क्रिस क्रॉस इनहेरिटेंस। इसका जो एलील होता है उसको हम रिप्रेजेंट करते हैं एक्स सी से, जैसे हीमोफीलिया को एक्स एच से रिप्रेजेंट कर रहे थे क्योंकि इसका भी जीन एक्स क्रोमोसोम पे लोकेटेड होता है। अब क्योंकि ये रिसेसिव डिसऑर्डर है तो वैसे ही यहाँ पर भी हम पॉसिबल जीनोटाइप और फिनोटाइप निकालेंगे। तो मेल में दो जीनोटाइप पॉसिबल है, या तो मेल का एक्स क्रोमोसोम नॉर्मल है तो वो मेल नॉर्मल है, और एक्स क्रोमोसोम पे अगर कलर ब्लाइंडनेस का जीन है तो मेल होगा कलर ब्लाइंड। ठीक है, ऐसे ही फीमेल में तीन जीनोटाइप पॉसिबल है, या तो दोनों एक्स नॉर्मल, या एक एक्स पे कलर ब्लाइंडनेस का जीन है दूसरा नॉर्मल है, या फिर दोनों पे कलर ब्लाइंडनेस का जीन है। तो क्योंकि ये रिसेसिव डिसऑर्डर है तो ये फीमेल कैसी होगी? कलर ब्लाइंड। जब उसके दोनों एक्स क्रोमोसोम कलर ब्लाइंडनेस का जीन कैरी करेंगे तब वो होगी कलर ब्लाइंड, ये होगी नॉर्मल फीमेल, और ये होंगे बेटा नॉर्मल होंगे, वैसे फिनोटाइप तो नॉर्मल होगा लेकिन कैरियर होगा।
कैरियर क्यों कह रहे हैं, यहाँ पे भी वही चीज है, क्योंकि जब ये गैमीट बनाएगा तो अपनी 50% प्रोजेनी में ये कलर ब्लाइंडनेस के जीन को ट्रांसफर करेगी। ठीक है, तो यही था इसके बारे में भी। जैसे वहां पर हमने क्रॉस निकाली थी वैसे ही यहां पर भी हम क्रॉस निकालते हैं। जैसे मैं कह दूं mother is carrier for colour blindness, इसकी क्रॉस करानी है कलर ब्लाइंड फादर के साथ, तो हम आसानी से करा देंगे। पॉसिबल जीनोटाइप हमें पता होता है, कलर ब्लाइंड फादर मतलब एक्सी वाई, कैरियर फीमेल मतलब एक्सी एक्स, तो गैमीट बनाओ क्रॉस करो। ऐसे ही मैं बोल दूं कलर ब्लाइंड वुमेन की क्रॉस हमने करा दी, तो प्रोबेबिलिटी आप प्रोजेनी में निकाल सकते हो। कलर ब्लाइंड वुमेन की क्रॉस हमने करा दी किसके साथ, नॉर्मल या यूं कह दो कलर ब्लाइंड मेल के साथ, तो फिर क्या होगा बेटा, आपको पता ही है कलर ब्लाइंड वुमेन क्या होगी, एक्सी एक्सी, और कलर ब्लाइंड मेल क्या होगा, एक्सी वाई। अगर हम इनके गैमीट बनाए तो यहाँ पे क्या बनेंगे, एक्सी एक्सी और यहाँ एक्सी वाई। तो आप प्रोजेनी बना के निकाल के क्रॉस करके प्रोबेबिलिटी क्या कर सकते हो, निकाल सकते हो। तो ये हमारे डिसऑर्डर्स कंप्लीट हो जाते हैं। नेक्स्ट लेक्चर में एक ही टॉपिक बचा है, that is pedigree analysis, वो हम डिस्कस करेंगे। Thank you बेटा।